नमस्कार दोस्तों, E-learningwithdurgeshclasses में आप सबका स्वागत है। मैं गोविंद कुमार आप सबके बीच CTET एग्जाम को देखते हुए संख्या पद्धति चैप्टर पर आधारित कुछ प्रश्नों को आपके सामने लेके आया हूं, जिसे आपको सॉल्व कराऊंगा। तो दोस्तों, एग्ज़ाम बहुत नज़दीक है। एग्ज़ाम को देखते हुए कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं जिनको हम आपके सामने रखते हैं। एक एक करके क्वेश्चन सॉल्व कराएंगे और आप सभी लोग क्वेश्चन को ध्यान से देखिएगा और मेरे साथ उसको सॉल्व करिएगा। जैसे पहला क्वेश्चन है, चार हजार सॉरी पैंतालीस हजार छः सौ अठहत्तर में छः के स्थानीय मान एवं अंकित मान का अंतर क्या है। ऑप्शन आपके पास है, पहला छह सौ, दूसरा पाँच सौ चौरानवे, तीसरा छह सौ छः और चौथा ऑप्शन है आपका चौरानवे। तो देखिए, सबसे पहले स्थानीय मान ज्ञात करने के लिए हम क्या करेंगे, इसको लिख लेंगे पैंतालीस हज़ार छः सौ अठहत्तर। स्थानीय मान निकालने का जो नियम होता है, इसमें यहाँ पर इकाई का जो अंक होता है इसको ऐसे लिखते हैं, इकाई का अंक अर्थात एक, यानी कि आठ गुणे एक बराबर आठ। इसी प्रकार से ये होता है दहाई पे, तो हम इसको लिखते हैं दहाई यानी सात गुणे दस बराबर सत्तर। छः का पूछा है सैकड़ा, तो छः गुणे सौ बराबर छः सौ। आपको बस केवल छः का स्थानीय मान बताना है, तो छः का स्थानीय मान छः सौ और इसका पूछा हुआ है कि स्थानीय मान तथा अंकित मान, तो इसका अंकित मान क्या है, छः ही है। तो छः का इसमें स्थानीय मान छः सौ और इसका अंकित मान छः, इसका अंतर निकालेंगे तो दस में छः गए आपका चार और यहाँ नौ और यहाँ पे छः, सॉरी पाँच, पाँच सौ चौरानवे। तो ये आंसर आपका दूसरा वाला सही हुआ, पाँच सौ चौरानवे। इसी प्रकार से अगला क्वेश्चन है आपका, चार अंकों की न्यूनतम संख्या ज्ञात करें जो नवासी से पूर्णतया विभाजित हो। चार अंकों की सबसे न्यूनतम संख्या ज्ञात कीजिए जो नवासी से विभाजित हो। इसका पहला ऑप्शन आपको दिया है एक हजार अड़सठ, दूसरा ऑप्शन है एक हजार नवासी, तीसरा ऑप्शन है एक सौ दो और चौथा ऑप्शन है एक हजार एक सौ अड़सठ। तो दोस्तों ऐसे प्रश्नों को हल करने के लिए सबसे पहले हमें चार अंकों की सबसे छोटी संख्या चाहिए। चार अंकों की सबसे छोटी संख्या ज्ञात करने से पहले हम आपको बता देते हैं, जब भी आप देखते होंगे सबसे छोटी संख्या की बात, तो सबसे छोटी संख्या आप देखते होंगे एक अंक की आपको पूछी जाती है तो एक अंक की सबसे छोटी संख्या शून्य। अगर आपको दो अंक की सबसे छोटी संख्या पूछी जाती है तो आप बताते हैं दस। तीन अंक की सबसे छोटी संख्या बताई जाती है तो क्या होता है सौ। तो अब ये दो अंक की, तीन अंक की सबसे छोटी संख्या आती कैसे है, इसको हम बताते हैं, फिर सवाल बताते हैं आपको। जैसे एक अंक की सबसे छोटी संख्या की बात होगी तो जीरो से स्टार्ट होगा, जीरो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ। नौ के बाद जब कोई अंक आएगा तो वो कितने का हो जाता है, दस। यानी नौ के बाद दस आया तो अब यहाँ देखिए अंक कितने हो गए, दो। इसी प्रकार से ग्यारह बारह तेरह, यानी कि जब दो अंक की शुरुआत हुई थी कहाँ से हुई थी, दस से हुई थी, इसलिए दो अंक की सबसे छोटी संख्या हमारी क्या होगी, दस होगी। इसी प्रकार आगे बढ़ते जाएंगे हम ग्यारह बारह तेरह, तो फिर आगे जाएंगे दस बीस तीस चालीस पचास साठ सत्तर अस्सी नब्बे इक्यानवे बानवे तिरानवे चौरानवे पंचानवे छियानवे सत्तानवे अट्ठानवे निन्यानवे। तो निन्यानवे तक हम देखिए दो अंक थे हमारे पास, निन्यानवे तक यहाँ पर दो अंक था। जैसे ही हम निन्यानवे के आगे गए हंड्रेड मिला। अब यहाँ ये अंकों की संख्या कितनी हो गई, तीन, इसलिए तीन अंकों की सबसे छोटी संख्या क्या हो गई, सौ हो गई। ऐसे ही चार अंक की सबसे छोटी संख्या की बात आएगी तो एक लिख करके तीन जीरो, या तो आप इस तरीके से याद करेंगे या आप क्या करेंगे, जब भी जितने अंकों की संख्या पूछी जा रही है, सबसे छोटी संख्या पूछी जा रही है, तो एक लिख कर अगर चार अंक की सबसे छोटी संख्या पूछी जाती है तो तीन जीरो, और अगर ये चार अंक की हुई, पांच अंक की पूछी जाए तो एक लिख करके चार जीरो। मतलब जितने अंकों की सबसे छोटी संख्या आपसे पूछी जाएगी उसमें एक लिख करके एक घटा दी जाए और उतने जीरो लगा दिए जाए। यानी छह अंक की सबसे छोटी संख्या ज्ञात करने के लिए एक लिख करके छह में से एक घटाया पांच जीरो, तो ये आपका क्या हो गया, पांच अंकों की सबसे छोटी संख्या। तो चलिए हम सवाल लगाते हैं अपना। यहाँ पर पूछा था चार अंक की सबसे छोटी संख्या। अब चार अंक की सबसे छोटी संख्या तो एक हजार है, इसमें हम क्या करेंगे, नवासी से भाग कर देंगे। कहा कि नवासी से विभाजित हो जाए, तो अब एक हजार तो नवासी से विभाजित होगा नहीं। अब एक हजार से कोई बड़ी संख्या होगी, अब इसमें हम क्या करेंगे, नवासी से भाग करेंगे तो एक बार जाएगा, ये हंड्रेड है, नवासी घटेगा आपका ग्यारह, फिर इसके बाद आपका एक बार जाएगा यहाँ नवासी, इसके बाद आपका नौ में से दस में से नौ गए एक, यहाँ बचा आपका इक्कीस। तो देखिए नवासी से भाग देने पर जब यहाँ पे हम एक बार ले गए तो इक्कीस बचा। अगर हम इस एक हज़ार में से इक्कीस घटा देते हैं तो ये संख्या हमारी एक हज़ार से छोटी हो जाएगी, अर्थात तीन अंक की संख्या हो जाएगी। ऐसे में हम क्या करते हैं, एक बार न ले जा करके यहाँ पर अगर हम दो बार ले जाएं, मतलब तो एक एक अंक ज़्यादा बार लेके जाएं, एक अंक ज़्यादा बार लेके जाएंगे तो नवासी का दो में मल्टीप्लाई होगा तो ये आपका आएगा दो नवा अट्ठारह, तो यहाँ होगा दो नवा अट्ठारह हासिल एक, फिर दो अट्ठे सोलह एक सत्रह, एक सौ अठहत्तर, एक सौ अठहत्तर और एक सौ दस। यहाँ आप कहेंगे घटेगा नहीं, लेकिन अगर हम घटाते हैं बीजगणित के नियम से तो यहाँ कितना कम हो रहा है आपका, दस में आठ यहाँ पर घटेगा, या ये तो घटेगा नहीं, आठ में जीरो घटाएंगे तो क्या आएगा, आठ आएगा, और ये बचा आपका कितना, अड़सठ। अर्थात इसको घटाने के बाद इतने की कमी है। अगर यही चीज़ इतना आपका ऐड होता तो क्या हो जाता, एक हज़ार में जो यहाँ पर रिमेनिंग बच गया एक अधिक बार ले जाने पर वही इसमें ऐड कर दें तो क्या हो जाएगा, एक हज़ार अड़सठ। ये आपका संख्या हो गया, ये ऑप्शन सही है पहला वाला। तो चार अंक की यही सबसे छोटी संख्या है जो किससे विभाजित हो जाएगी, नवासी से विभाजित हो जाएगी। अगला सवाल है आपका, तिरालीस लाख नब्बे हजार छह सौ पचहत्तर में नौ का स्थानीय मान क्या है। अब इसमें देखिए, अभी हम आपको स्थानीय मान के लिए बताए थे, नौ का स्थानीय मान पूछा है तो हम ऐसे सबसे पहले लिख लेंगे संख्याओं को छः सात। अब यहाँ से देखिए ये हो गया इकाई, ये हो गया दहाई, ये हो गया सैकड़ा, ये हो गया हजार और ये लाख और ये हो गया दस लाख। तो हमको सिर्फ नौ चाहिए तो नौ को लिख करके यहाँ पर हजार अर्थात नौ गुणे एक हजार बराबर कितना आएगा, नौ हजार। तो ये आपका ऑप्शन सही हो गया, इसका आएगा आंसर नौ हजार।
इसी प्रकार से आपका अगला प्रश्न है, दाशमिक प्रणाली में प्रणाली में चार अंकों की कुल कितनी संख्याएं हैं? अब ये आपका पहला ऑप्शन है नौ हजार नौ सौ निन्यानवे, दूसरा ऑप्शन है नौ हजार नौ सौ पंचानवे और तीसरा ऑप्शन है नौ हजार और चौथा ऑप्शन है एक हजार। तो देखिए ये प्रश्न आपके सामने नया लग रहा होगा कि दाशमिक प्रणाली में चार अंकों की कुल कितनी संख्याएं हैं। अब सोचिए दाशमिक प्रणाली क्या होती है। दाशमिक प्रणाली वह प्रणाली है जिसमें हम क्या करते हैं, जीरो से लेकर के नौ तक के अंकों का उपयोग करके हम संख्याओं को बनाते हैं, वही दाशमिक प्रणाली होती है। तो एक होता है बाइनरी नंबर। बाइनरी नंबर में क्या होता है, सिर्फ दो अंक का यूज किया जाता है, जीरो और एक। जबकि दाशमिक प्रणाली में क्या किया जाता है, जीरो से लेकर के नौ तक के अंकों का उपयोग हम करते हैं। तो अब ये पूछा है चार अंकों की कुल कितनी संख्याएं हैं। आपको पता है कि चार अंक की सबसे छोटी संख्या कितनी होती है, चार अंक की सबसे छोटी संख्या एक हजार, और चार अंक की सबसे बड़ी संख्या ये है सबसे छोटी संख्या, सबसे छोटी संख्या, और ये चार अंकों की सबसे बड़ी संख्या नौ हजार नौ सौ निन्यानवे। तो देखिए चार अंक की सबसे बड़ी संख्या यानी स्टार्ट हमारा चार अंक की सबसे छोटी संख्या अर्थात एक हजार से हुआ, इसके बाद एक हजार एक, एक हजार दो, एक हजार तीन, इसी तरीके से आप बढ़ते जाएंगे तो नौ हजार नौ सौ निन्यानवे तक आपका चार अंकों की संख्याएं मिलेंगी। जैसे ही आप इसके आगे एक अंक बढ़ेंगे तो ये नौ हजार नौ सौ निन्यानवे आपका बन जाएगा दस हजार, और वो दस हजार हो जाएगा पांच अंकों की संख्या। जबकि आपको चाहिए कितने अंकों की संख्या, चार अंकों की। तो चार अंकों की कुल कितनी संख्याएं होंगी, तो अब आप देख सकते हैं चार अंक इससे पहले कितनी संख्या रही होगी, तीन अंक की नौ सौ निन्यानवे, ये है तीन अंक की सबसे बड़ी संख्या। इसके बाद ये चौथा अंक स्टार्ट हुआ है, तो नौ सौ निन्यानवे यहाँ पर है, जो कितने अंक की थी, एक हज़ार में से नौ सौ निन्यानवे संख्याएं क्या हैं, चार अंक से कम है। इसके बाद से ये स्टार्ट हुआ, यहाँ तक गया, अर्थात हम चार अंक की सबसे बड़ी संख्या में से क्या करेंगे, नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे में से ये सबसे छोटी संख्या जो आपकी थी चार अंक की, उससे पहले की जो तीन अंक की सबसे बड़ी संख्या है उसको हम क्या कर देंगे, इसमें से घटा देंगे। तो नौ में से नौ गया जीरो, नौ में से नौ गया जीरो, नौ में से नौ गया जीरो, और यहाँ ये, यानी आपका ऑप्शन कौन सा सही हो गया, ये तीसरा ऑप्शन सही हो गया, आपका आंसर आया नौ हज़ार। तो दाशमिक प्रणाली में चार अंकों की कुल जो संख्याएं हैं वो कितनी है, नौ हजार है। इसी प्रकार से आपका अगला प्रश्न है, सबसे छोटी अभाज्य संख्या क्या है? सबसे छोटी अभाज्य संख्या क्या है? ये प्रश्न एग्जाम में बहुत बार पूछा गया है। ऑप्शन में आपको दिया है, पहला ऑप्शन दिया है तीन, दूसरा ऑप्शन दिया है दो, और तीसरा ऑप्शन दिया है एक, चौथा ऑप्शन दिया है चार। देखिए ये प्रश्न पूछा है सबसे छोटी अभाज्य संख्या। अभाज्य संख्या वह संख्या होती है जो किसी भी संख्याओं से कटती नहीं है। एक एक को और स्वयं को छोड़कर जो किसी भी संख्या से न कटे, ऐसी संख्याओं को हम क्या कहते हैं, अभाज्य संख्या कहते हैं। तो सबसे छोटी संख्या एक और दो, देखिए यहाँ पे एक और दो, ये दोनों क्या है, अभाज्य हैं, एक को नहीं लिया जाता है। अभाज्य संख्या में जब भी प्रश्न पूछा जाता है सबसे छोटी अभाज्य संख्या, तो ये क्या होता है, दो ऑप्शन में आपका सही होगा। तो ये प्रश्न बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है, इसको विशेषकर आप लोग याद रखिएगा, एग्जाम में बिना लगाए आपको एक नंबर देगा। ये सबसे छोटी अभाज्य संख्या दो है। इसी प्रकार आपका अगला क्वेश्चन है, एक से बीस तक की अभाज्य संख्याओं का योग क्या होगा? एक से बीस तक की अभाज्य संख्याओं का योग क्या है? इसका पहला ऑप्शन दिया हुआ है सतहत्तर, दूसरा ऑप्शन दिया हुआ है छप्पन अर्थात छप्पन, और तीसरा ऑप्शन आपके पास है सेवेंटी एट अठहत्तर। चौथा ऑप्शन आपके पास है फिफ्टी नाइन उनसठ। तो देखिए एक से बीस तक की अभाज्य संख्याओं का योग। सबसे पहले तो हमें ये पता करना होगा कि एक से बीस तक में कुल कितनी अभाज्य संख्याएं हैं और कौन कौन सी हैं। ऐसे में आप लिखेंगे जैसे एक सबसे पहले, अब देखिए एक हो गया, दूसरा आपका एक किसी से नहीं कटता, दो हो गया, तीन हो गया, पाँच हो गया, सात हो गया, ग्यारह हो गया, सत्रह हो गया और उन्नीस हो गया। अब इन सब संख्याओं को हमको जोड़ना है। अब इसको आप बारी बारी से जोड़ दीजिए। अगर आपको लंबा दिख रहा है तो ऐसे में क्या करते हैं हम, यहाँ पर थोड़ा सरल बनाने के लिए उन्नीस में एक जोड़ा तो क्या हो गया, बीस हो गया। इसी प्रकार से सत्रह में तीन जोड़ा तो कितना हो गया, बीस हो गया। ऐसे ही आप ग्यारह में सात जोड़ते हैं तो ग्यारह सात कितना हो गया, अट्ठारह, और अट्ठारह में आप दो जोड़ते हैं तो कितना हो गया, अट्ठारह दो बीस। इसके बाद आपके पास बचा कितना है, पाँच। तो यहां पर आपका बीस बीस कितना हो गया, चालीस, चालीस बीस साठ, साठ पाँच पैंसठ। देखिए एक आप जोड़ रहे थे ये बीस बीस और यहाँ पर बचा अभी कितना था, पाँच। यहाँ एक संख्या छूट गई है, ये है आपका यहाँ पर तेरह, तो ये आपका कितना हो जाएगा प्लस तेरह। और टोटल जोड़ने के बाद बीस बीस साठ, बीस बीस चालीस, बीस साठ, साठ पाँच पैंसठ, पैंसठ दस, पचहत्तर तीन अठहत्तर। तो ये आपका आंसर हुआ अठहत्तर। तो ये आपका तीसरा ऑप्शन सही है। इसी प्रकार से आपका अगला क्वेश्चन है, क्या है, दो संख्याओं का योग छह सौ, दो संख्याओं का योग छह सौ एवं अंतर दो सौ चालीस है, तो छोटी संख्या क्या होगी? तो छोटी संख्या क्या होगी, ये आपका प्रश्न है। इसका पहला ऑप्शन दिया हुआ है दो सौ अस्सी, दूसरा ऑप्शन दिया हुआ है आठ सौ चालीस, तीसरा ऑप्शन दिया हुआ है एक सौ अस्सी और चौथा ऑप्शन दिया हुआ है तीन सौ साठ। तो देखिए ऐसे प्रश्न के लिए हम क्या करते हैं, सबसे पहले दिया है देखिए दो संख्याओं का योग दिया हुआ है छह सौ और अंतर दिया हुआ है दो सौ चालीस। तो हम कह दें कि अगर माना पहली संख्या x है और दूसरी संख्या क्या है y है, तो पहली संख्या अगर आपका क्या है यक्स, ऐसे पहली संख्या यक्स तथा दूसरी बराबर y, तो दोनों का योग देखिए x plus Y बराबर दिया हुआ है छह सौ और कहा है दोनों का अंतर दो सौ चालीस है, अर्थात x minus Y का मान कितना होगा चालीस। ये इक्वेशन बन गया। तो बीजगणित के नियम से हम आपको इसको क्या करते हैं, जोड़ने पर जोड़ने पर क्या करेंगे, ये कट जाएगा आपका टू एक्स बराबर, इसको जोड़ देंगे जीरो फोर और ये एट, तो यक्स बराबर आएगा आठ सौ चालीस बटे दो, दो से इसको काट देंगे, दो चौक आठ, दो दूना चार और ये होगा चार सौ बीस, यानी यक्स का मान आपको क्या मिल गया चार सौ बीस। जबकि आपसे पूछा क्या है, सबसे छोटी संख्या। अभी हमें ये नहीं पता कि ये छोटी संख्या है कि बड़ी संख्या, लेकिन अगर हम कंपेयर करें तो दोनों का योग छह सौ है, तो उसमें से अगर एक संख्या चार सौ बीस है तो जाहिर सी बात है ये बड़ी संख्या होगी। हम क्या कर सकते हैं, या तो छह सौ में से चार सौ बीस घटा दें, या इसी समीकरण में फिर क्या करते हैं हम मान रख देते हैं, यानी कि x की वैल्यू आई कितनी, x की वैल्यू है चार सौ बीस, ये चार सौ बीस को प्लस y बराबर छह सौ, तो यहाँ से y का मान आप निकालेंगे छह सौ माइनस चार सौ बीस बराबर कितना मिलेगा आपको, इसको घटाएंगे तो एक सौ अस्सी, अर्थात एक संख्या आपको क्या मिला चार सौ बीस मिला और दूसरी संख्या आपको क्या मिला है एक सौ अस्सी मिला हुआ है। इसका मतलब इन दोनों संख्याओं में सबसे छोटी संख्या कौन है, एक सौ अस्सी है, इसलिए आपका आंसर कौन सा सही होगा, ये तीसरा वाला ऑप्शन आपका सही है, सबसे छोटी संख्या जो होगी उसमें एक सौ अस्सी होगी। इसी प्रकार से आपका एक क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन लगातार इस टाइप के प्रश्न पूछे जाते हैं तो बहुत ही सरल होता है, लेकिन इसका थोड़ा सा ट्रिक है। जैसे यहाँ पर लिखा हुआ है उन्नीस हजार आठ सौ सत्तावन गुणे छः सौ सैंतीस प्लस उन्नीस हजार आठ सौ सत्तावन गुणे तीन सौ तिरसठ बराबर क्वेश्चन मार्क। पहला ऑप्शन आपका दिया हुआ है, दूसरा ऑप्शन ये है आपका तेईस छप्पन चौदह जीरो, तीसरा ऑप्शन आपका है उन्नीस पचासी सात हजार और चौथा ऑप्शन है आपका चौदह छियासी छप्पन जीरो आठ। तो देखिए ऐसे प्रश्न को हल करने के लिए सबसे पहले हम क्या करते हैं, जब भी ऐसा प्रश्न पूछा जाता है तो देखिए कि ये प्लस का चिन्ह हो चाहे यहाँ माइनस का चिन्ह हो, इनके दोनों तरफ कौन सी संख्या समान है। तो देखिए दोनों तरफ प्लस या माइनस की तरफ ये संख्या समान है। जो संख्या समान होती है उस संख्या को हम क्या करते हैं, कॉमन ले लेते हैं। यानी हम इसमें से जब उन्नीस हज़ार आठ सौ सत्तावन कॉमन कर लेंगे तो यहाँ पर केवल बचेगा छः सौ सैंतीस प्लस तीन सौ तिरसठ, तो आपका क्या होगा उन्नीस हज़ार आठ सौ सत्तावन, और यहाँ पर इसको जब जोड़ देंगे तो ये आपका बनेगा एक हज़ार, और जब इसका एक हज़ार का मल्टीप्लाई यहाँ पर करेंगे तो उन्नीस हज़ार आठ सौ सत्तावन, इसके बाद यह तीन जीरो आगे बढ़ा देंगे। ये वाला ऑप्शन आप देखेंगे तो यहाँ पर आपको मिलेगा, ये तीसरा ऑप्शन आपका सही है। तो देखिए सवाल बहुत इजी है। ऐसे सवाल में आपको यहाँ पर कोई दूसरा अंक भी दिया जा सकता था और वो अंक कॉमन होगा। कुछ इसी तरीके से आपको सवाल दिया जाता है, बस केवल आपको पकड़ना ये है कि कौन सा अंक दोनों में है, जो चिन्ह के, चाहे भी माइनस का चिन्ह हो चाहे प्लस का चिन्ह हो, तो वही चीज़ आप क्या करेंगे उसको लेकर के कॉमन और हल कर लेंगे। जैसे इसमें एक प्रश्न आपको दिया है, फोर के पावर इलेवन मल्टीप्लाई सेवन के पावर फाइव मल्टीप्लाई इलेवन के पावर थ्री में अभाज्य गुणनखंड कुल कितने हैं। पहला ऑप्शन आपका दिया है आठ, दूसरा ऑप्शन है उन्नीस, तीसरा ऑप्शन है तीस, चौथा ऑप्शन है एक सौ पैंसठ। अब देखिए इसमें ये चार क्या है, कोई भाज्य संख्या है, सात क्या है, अभाज्य संख्या है, ग्यारह क्या है, अभाज्य संख्या है। तो देखिए सात पे कितना पावर है, सात पे पावर अगर आप देखेंगे पांच है, अर्थात सात गुणे सात गुणे सात गुणे सात। ग्यारह पे कितना पावर है, तीन, यानी ग्यारह गुणे ग्यारह गुणे ग्यारह। और चार पे कितना पावर था, ग्यारह पावर था, यानी चार का कितनी बार गुणा होगा, ग्यारह बार गुणा होगा। तो हमको इसको नहीं देखना है क्योंकि ये भाज्य संख्या है, हमें सिर्फ अभाज्य देखना है। तो अभाज्य सात भी अभाज्य है और ग्यारह भी अभाज्य है, इसलिए यहाँ पर कितने होंगे, पाँच और ये तीन मिला के, अर्थात अभाज्य संख्या के ऊपर जो पावर लगी थी उन पावर को जोड़ ले, पाँच तीन आठ, सीधा देख करके, तो ये आपका ऑप्शन हो गया आठ सही है। अगला क्वेश्चन है, किसी संख्या को एक सौ पच्चीस से भाग देने पर भागफल सोलह और शेष ग्यारह हो तो संख्या क्या होगी? ये आपका प्रश्न है। इसका ऑप्शन है, पहला ऑप्शन दिया है इसका एक हज़ार ग्यारह, दूसरा ऑप्शन दिया है दो हज़ार सोलह, तीसरा ऑप्शन दिया है दो हज़ार इक्कीस, चौथा ऑप्शन दिया है दो हज़ार ग्यारह। तो देखिए इसमें कहा है किसी संख्या को एक सौ पच्चीस से भाग देने पर भागफल सोलह और शेष ग्यारह हो जाता है। संख्या ज्ञात नहीं है, वो संख्या जो ज्ञात नहीं है वो संख्या भाज्य है, क्योंकि आपसे इसमें भाज्य पूछ रहा है। आप एक फार्मूला जानते हैं, भाज्य बराबर भाजक गुणे भागफल धन शेषफल। ये आपका मेजर फार्मूला है, मुख्य फार्मूला यही है। इसी फार्मूले से आपका प्रश्न हल होगा। तो अब आपको पहचानना है कि भाज्य कौन होता है, भाजक कौन होता है, भागफल कौन होता है, शेषफल कौन होता है। मैं आपको यहाँ पर एक बार दिखा दूं। यहाँ पर जो लिखा रहता है, यहाँ जो होता है ये बीच में ये भाज्य होता है, जो यहाँ पर होता है वो होता है भागफल, और यहाँ जो होता है वो होता है भाजक। इसके बाद लास्ट में यहाँ जो बच जाता है वो होता है शेष। तो आपको यही संख्या ज्ञात करनी है, भाज्य ज्ञात करनी है। तो भाज्य बराबर आपसे कहा है कि एक सौ पच्चीस से जिससे भाग दिया जाता है वो होता है भाजक, यानी विभाजित करने वाला। तो एक सौ पच्चीस यहाँ पर होगा गुणे भागफल आपका कितना है, भागफल आपका सोलह है, धन शेष अर्थात ग्यारह। आप इसका मल्टीप्लाई करेंगे, सोलह का पाँच में मल्टीप्लाई करेंगे, सोलह पचे अस्सी, हासिल लगेगा आठ, सोलह दूना बत्तीस, आठ चालीस के जीरो हासिल चार, सोलह का नम सोलह चार बीस प्लस ग्यारह, तो ये आपका आंसर आएगा दो हज़ार ग्यारह। तो दो हज़ार ग्यारह ऑप्शन देख रहे होंगे आप, चौथे ऑप्शन में दिया हुआ है, ये आपका उत्तर हुआ। तो देखिए इस तरह से सवाल अगर आएगा तो आपको ये फार्मूला याद रखना है, भाज्य बराबर भाजक गुणे भागफल धन शेषफल। इसमें से कोई भी अननोन राशि होगी तो आप ज्ञात कर सकते हैं।
इसी प्रकार से अगला क्वेश्चन दिया हुआ है आपका जीरो कामा तीन कामा चार कामा सात कामा नौ और पाँच से बनने वाली बड़ी तथा छोटी संख्या का अंतर क्या होगा। ये आपका प्रश्न है। ऑप्शन इसमें पहला दिया हुआ है नौ लाख सत्तासी हजार छह सौ पचास, दूसरा ऑप्शन दिया हुआ है छह लाख सत्तर हजार आठ सौ इक्यावन और तीसरा ऑप्शन दिया हुआ है चौरानवे हजार पाँच सौ इक्यासी और चौथा ऑप्शन दिया हुआ है आपका छह लाख सत्तर हजार नौ सौ इक्कीस। ये आपका ऑप्शन दिया हुआ है। देखिए ऐसे प्रश्न को हल करने के लिए सबसे पहले हम क्या करते हैं, एक चीज कंफ्यूज करता है, सबसे छोटी संख्या और सबसे बड़ी संख्या, दो चीजें ज्ञात करनी है आपको इसमें। सबसे बड़ी संख्या ज्ञात करने का जो नियम है वो है सबसे पहले सबसे बड़ी संख्या को हम लिखेंगे, यानी कि जो भी अंक इसमें दिए गए हैं सभी अंकों को हम क्या करते हैं, बढ़ते हुए क्रम में लिखेंगे। सॉरी, सबसे पहले बड़ी संख्या, फिर छोटी संख्या, फिर उससे छोटी संख्या, फिर उससे छोटी संख्या, अर्थात संख्याओं को घटते हुए क्रम में लिखेंगे। सबसे पहले सबसे बड़ी संख्या, बड़ी संख्या के लिए हम यही करते हैं, बड़ी संख्या बराबर कहा है कि पांच अंकों की सबसे बड़ी संख्या आपसे पूछा है। देखिए सबसे बड़ी संख्या जब बना रहे थे तो यहाँ पर क्या हो गया, सबसे पहले सबसे बड़ा अंक, फिर इसके बाद इससे छोटा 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 अंक, इसके बाद सबसे अंत में क्या लिख दिया, जीरो लिख दिया। लेकिन सबसे छोटी संख्या बनाने के लिए सबसे पहले आप क्या करेंगे, जीरो को नहीं लिखेंगे। दोनों का अंतर पूछा हुआ है तो यहाँ पर सबसे पहले आप क्या करेंगे, जीरो के अलावा जो सबसे छोटी हो, तो जीरो के अलावा इस पूरे अंकों में सबसे छोटी तीन है तो तीन को आप पहले लिख दीजिए। फिर इसके तुरंत बाद आप क्या करेंगे, जीरो को लिखेंगे, फिर चार, फिर पाँच, इसके बाद आपका क्या होगा, सात होगा, फिर नौ होगा। अब क्या करते हैं, इसको हम घटा देते हैं। अब यहाँ देखिए जीरो में से नौ नहीं घटेगा, बगल से एक उधार ले आए, दस में से नौ गए एक, यहाँ से उधार ले आए बारह, बारह में सात गए पाँच, यहाँ बचा कितना तीन, बगल से एक उधार ले आए, यहाँ पर बना कितना तेरह, तेरह में से पाँच गए आठ, यहाँ चार, चार में से चार गए जीरो, यहाँ बचा कितना सात, सात में से जीरो सात और नौ में से तीन घट गया छः। तो ये देखिए आपका आंसर आया छः लाख सत्तर हज़ार आठ सौ इक्यावन। तो ये आपका दूसरा ऑप्शन सही है, छः लाख सत्तर हज़ार आठ सौ इक्यावन।